दोस्तों, अभी एक तरफ तो baalveer 3 ने ऑनलाइन टीआरपी में एकदम तबाही मचा रखा है, लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ इसकी मेन टीआरपी बिल्कुल भी अच्छी नहीं आ रही है। मतलब कि लोग इसे ऑनलाइन तो बहुत ही ज़्यादा देख रहे हैं, लेकिन टीवी पर लोग इसे नहीं देखते हैं और इसका श्रेय कहीं ना कहीं baalveer 3 के टाइम स्लॉट को जाता है। दोस्तों, हम सभी को ये भली भांति पता है कि शाम सात बजे सोनी सबको कोई नहीं देखता है और इसीलिए सोनी सब शाम के सात बजे कोई भी कितना भी अच्छा शो क्यों ना स्टार्ट कर देता है, लेकिन उसकी टीआरपी अच्छी नहीं आती है। और इसीलिए baalveer 3 के जो फैंस है वो डिमांड कर रहे थे काफी टाइम से कि baalveer 3 का टाइम स्लॉट चेंज किया जाए। तो अभी इसी को लेकर baalveer 3 के जो फैंस है उन सभी के लिए खुशखबरी है कि baalveer 3 की टाइमिंग आने वाले टाइम में चेंज की जा सकती है। दोस्तों, अभी कुछ ही देर पहले dev joshi एक फोटो क्लिक करके अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर लगाए हैं, जो photo Sony Pictures Network India के ऑफिस का है। और दोस्तों, ये लोग ऑफिस और तभी जाते हैं जब इन्हें कोई मीटिंग और करनी हो, और इस स्टोरी से ये पता चलता है कि dev joshi और प्रोड्यूसर्स जो है उनका सोनी वालों के साथ कोई मीटिंग हुआ है। और baalveer 3 की जो फैंस है उनके लिए कोई एक्साइटिंग न्यूज आने वाली है। और दोस्तों, हमें लगता है कि ये मीटिंग शायद baalveer 3 के टाइमिंग को लेकर ही हुई है, क्योंकि baalveer 3 की ऑनलाइन टीआरपी काफी अच्छी आ रही है, यानी कि लोग शो को काफी ज्यादा पसंद कर रहे हैं, लेकिन शो की मेन टीआरपी अच्छी नहीं आ रही है, यानी कि कहीं ना कहीं लोग टाइम की वजह से शो को टीवी पर नहीं देख पाते हैं। मतलब कि अभी टाइम स्लॉट baalveer 3 का सबसे बड़ा मुद्दा है और यदि मीटिंग हुई है तो टाइम स्लॉट को लेकर ही हुई होगी। या फिर दोस्तों ऐसा भी हो सकता है कि baalveer 3 मंडे टू सैटरडे होने वाला है, क्योंकि नौ जून को अली बाबा शो भी बंद होने वाला है और अभी फिलहाल अली बाबा शो के जगह पर कोई नया शो भी नहीं आने वाला है। दोस्तों, आप लोग एक बार डी थ्री परिवार यानी कि dev joshi की जो मम्मी पापा है उनके इंस्टाग्राम का ये स्टोरी देखिए। कुछ ही देर पहले क्यू एन ए के दौरान किसी फैंस ने उनसे पूछा कि baalveer 3 मंडे टू सैटरडे कब होगा, तो उन्होंने बताया है कि कमिंग सून। दोस्तों, क्या ये एक्साइटिंग न्यूज नहीं हो सकता है कुछ फैंस के लिए? कुछ फैंस क्वालिटी नहीं बल्कि क्वांटिटी चाहते हैं और इसलिए काफी सारे फैंस डिमांड भी कर रहे थे कि baalveer 3 को मंडे टू सैटरडे किया जाए। बाकी दोस्तों, आप लोग एक चीज समझ लीजिए कि baalveer 3 जब तक वीकेंड पर है तब तक सेफ है, सोनी सब कम भी टीआरपी में इसे चलाएगा, लेकिन जैसे इस शो को मंडे टू सैटरडे किया जाएगा और यदि फिर भी शो की टीआरपी कम आएगी तो सोनी सब इसे बंद कर देगा और baalveer 3 की जगह पर सोनी सब कोई नया woman centric drama show start करेगा जो कि इन्हें अच्छा टीआरपी ला करके देगा। इसीलिए दोस्तों, अभी आप लोग प्रे कीजिए कि baalveer 3 को वीकेंड पर ही रहने दिया जाए और इसका सिर्फ टाइम स्लॉट चेंज किया जाए, या फिर यदि इसे मंडे टू सैटरडे किया भी जाता है तो इसका टाइम स्लॉट भी चेंज किया जाए। मतलब कि चाहे कुछ भी हो लेकिन इसका टाइम स्लॉट भी चेंज होना चाहिए। इसीलिए हो सके तो आप लोग जाकर के डिमांड भी कीजिए। आप लोग इंस्टाग्राम पर सोनी सब के पोस्ट के नीचे जाकर के कमेंट्स कर सकते हैं। बाकी दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। जानकारी पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं जल्दी किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।